जैश्री राम प्रिय भग्दो हमें अच्छी तरह से ध्यान लगाने के लिए क्या किरिया सीखने पड़ेगी ये किसी ने कमेंट करके पूछा है देखिए आपको ध्यान लगाने के लिए किरिया सीखने की कोई जरूर्द नहीं है ऐसा नहीं है कि ध्यान किरिया के उपर आध तेहलने जाना भी हो सकता है, समुद्र के पास बैठना भी हो सकता है या पाहड को देखते हुए गहरी सांसे लेना भी ध्यान हो सकता है अगर किरिया को आप तकनिक मात्रा समझते हैं तो जरूरी नहीं है कि उसका अभ्यास किया जाए बहुत से वेक्ति जो ध्यान लगाते हैं लेकिन उनको किरिया के बारे में पता नहीं होता है मैं किरिया को एक तकनिक की रूप में बता रही हूँ यह कहा गया है कि ऐसा पाया गया है कि किरिया से ध्यान लगाने में मदद मिलती है इसलिए अगर आप किरिया सीख लेते हैं तो आपके लिए ध्यान लगा पाना बेहद आसान हो जाता है हलांकि ऐसा कुछ नहीं है कि ध्यान लगाने के लिए आपको किरिया आनी ही चाहिए अगर आप किरिया करते भी हैं तो भी आपको ध्यान बिना कुछ किये करना होता है क्योंकि किरिया भी गती विधी है इसलिए लक्ष यह है कि सभी तरह की गती विधियों से मुक्त हुआ जाए